वेलकम टो विर्जी ओन वील्स आज की वीडियो में मैं आपको explain करने वाला हूँ कि जब भी मैं राइड करता हूँ तो उस राइड पे मैं कौन-कौन से essential tools अपने साथ रखता हूँ तो आप मुझे question कर सकते हैं और मैं उसका answer देने की जल्दी से जल्दी कोशिश करते हैं अब बात करते हैं अपनी toolkits की toolkits क्यों जरूरी है और parts जो essential parts जो हैं वो क्यों जरूरी है बिकास कई वर हम राइड पर ऐसी location पर भी जाते हैं जहां लोग जिस location पर हमारे पास ना तो कोई हमें mechanic मिल पाता है ना ही कई पर petrol pump होता है एक्जाम्पल के लिए ले-लदा ले-लदा की कई ऐसी locations हैं जहां पर हम लोग जाते हैं और हगर हमारी कुछ भीर को तो उस केस में हम खुक हो जाते हैं जासे कि सपोस में तयर केस में वह ट्यूबलस टाएर होता है बड़ जैसा कि दूसरी काडिवों और मिंहिंस पोकन वील्स हैं और उसमें टायर जो है वह ट्यूबलस तो बंदा ना आगे का ने बिच्छीगा और ऐसी लोकेशन पे जब हम पहीं स्टक हो जाए जहां पे ना तो हमें कोई और सर्विस प्रवाइटर मिले तो देन हमारे लिए बहुत मुश्किल हो जाता है लोग स्टक हो जाता है उसकेस में राइडर ही राइडर की हेल्प करता ह जैसा कि नॉर्मली अगर आपको केसी ग्रूप में अगर जा रहे हैं तो देन इस ओके वो एक राइडर अगर को इश्यू हुआ है तो दूसरे राइडर उसकी हेल्प कर देते हैं और अगर आपको पास कोई पार्स ही नहीं तो आप कैसे करें आप तो बिल्कुस राकोई है तो इसकी सब्सेंशल चाहिए और साथ ही साथ कुछ असेंशल पार्ट को ने चाहिए तो अगर आप नहीं कर सकता है दूसरा कोई करता है ठीक है उसके लिए सबसे पहले जुम मैंने रखा हुए अपने पास चेंग लूब्रिकेंट और जेंग लिखा हुए अगर आप लूब्रिकेंट है और यह दोनों जो हैं सिरफ चेन क्लीनिंग के लिए काम नाते हैं यह इसलिए है कि अगर आपकी चेन जो है सब्सक्राइब डर्टी होगी है अब उसको चेन को क्लीन करना है तो आपको किसी की वेट नहीं करने हैं जस्ट डूइट विद यूर और उसमें क अगर यह ब्रश होना चाहिए यह ब्रश जो है यह थ्री साइड से बिसिकली क्लीन करता है और एक साथ में आपके बास एक कॉटन का कोई भी कपड़ा होना चाहिए थोटा-बोटा जो कि जो डर्ट है उसको थोड़ा सा निकान से बस ठीक है बाकि मोसली काम यह हमारा काम कर अब यह चेन लूब्रिकेंट क्या करता है जैसे हमारे ग्रीसिंग होती है हमारे इंजन में ओइल चलता है वैसे ही यह चेन को लूब्रिकेंट कर देता है चेन को स्मूथ रखता है उससे हमारे चेन की लाइफ भी बढ़ती है और साथ ही साथ जो हमारी आगे की छोटी करा करा हरी होती है और पिछे की बड़ी करा रही होती है गाड़ी को लेगे जिस से चेंग चल रही है वह दोनों की लग भी बढ़ मैंने का पाट्ष कोंगो सर्क है आजरा मैंने आपको बताया कि टायर जो है अगर आपका बस्त हो जाता है इसमें या पांचर हो जाता है तो उसके में आपनी हल्प कैसे गए उसके लिए आपको जो टूल चाहिए वह चाहिए पांचर कि टूल प्रोफेशनल अगर आप लेंगे त्यान एंट बेटर मैंने जो टूल किट मंगाई है यह है कि विली बी करके हैं कमपनी जिसका मैंने पूरे टूल किट मंगाई थी जिसमें मेरे पास हैं gloves gloves ठीक है और pencher के लिए लगाने के लिए ये दो tools है इससे जब हम pencher होता है तो इससे हम उसको hole में जो अगर कील है तो कील पहले निकालना है प्लायर की मदब से उसको की निखालिए और फिर की जगाह पर इसको को depends को स्कूराइट स्क्रैच करेंगे ताकि जो हमने जो फिलर डालना है कि अगर यह हमें डालना है तो इसके समें एव फोड़ा उपन होना चाहिए अगर नहीं होगा तो बहुत टाइट जाएगा वो हम डाली नहीं बहा दो इसको थोड़ा सपने के लिए ये टूल है इसके इंदर डालके और जो फोल है उसके अंदर हमें इसको इंसर्ट करना होता है ताकि जो ये लॉक होजे प्रॉपरी ये इसके लिए तो इस टूल किट में मेरे पास जो है कि क्याने कि देशके हैं प्रॉपरी जो हैं बाईंटिय में अब करेंगे हैं मारेश करेंए ये तूल मेरेश आपको एक्स्प्लेन करता हो और जब भी हम वे प्रॉपरियर लगाएंगे तो उस केच में हमें यह इसके साथ हमें यह थोड़ा सा ग्लू भी लगा देना ताकि और उसके स्ट्रेंथ बढ़ जाए ठीक है क्योंकि यह पड़े-पड़े सूप भी जाता है अगर यह जादो देर पड़ा रहेगा यह सूप जाएगा आपको एक ग्लू की ज़रूर्ट पड़ेगी प्रहिए पैसे तो इसकी ज़रूर्ट नाहीं पड़े लेकिन फिर भी कई बर क्या होता है कि पैंचर हो गया तो उसकेस में किसी का में मुह नहीं रिखना पड़ेगा ठीक है अच्छा पैंचर होने जब हो जाए उसकेस में तो मैंने बता दिया आपको कही है यह टूल्स आपके लिए यह टूल्स है और यह यह आपने पैंचर को का जो उपर का एक्स्टा पार्ट रहता है उसको काटने के लिए ब्लेड है अब हम बात करते हैं अगर आपकी ट्यूब जो है उसके नोजल होती है जिससे हम हवा वरते हैं अगर वही खराब होजे तो तो भी आपको रिलेस करने चाहिए है ताकि जो हवा है उसे प्रॉपरली उसमें लॉग रहे इसके अंदर एक वाशर है तो मेरे बाद चार जो है यह नोजल्स है प्लास्टिक की कैप्स भी है उसके के अंदर काफी तारी बैट प्लास्टिक की किट का मैं प्रेफर नहीं करता हूँ मुझे अगर यह सब्सक्राइब की जो काप्स हैं वो अगर आप लगाएंगे तो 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 यह प्लिए ठीक है और साथ ही साथ ही देखिए इस किट के अंदर मुझे वाल्स भी बिले वाल्स जो है यह जब हम टायर के अंदर जब एर प्रेशर अंदर जाता है तो उसको लॉक करने के लिए प्लास्टिक की वह लीक करते हैं तो मेक शियर के वह आपका जो है लीक ना हो अब इसको लीक को कैसे चेक करना है उसके लिए एक अलग वैसे तो वीडियो को यह बनाने चाहिए बट अगर आप जैसे अगर गाड़ी की यह नोसल अगर आप देखिए तो आप जब लगी है अब इस थलकी सी ठूक लगा के इस पर आज देख लें अगर यह बबल्स बन रहे हैं इसके मंदर इट मींस आपा वाल जो है वह लीक है अब कई लोग बोलेंगे यार पैंचर नहीं होता है अरे बाई जब होता है ना इसको जिसके साथ होता है उसको इसको पता होता है तो बैटर है कि आप अपने प्रोकॉशन जो है लेके चलें अपने साथ किट लेके चलें आप करें ना करें वह एक अलग चीज है वैसे नहीं होना चाहिए कि थी तब भी बट अगर इनकेस फिर भी कोई ऐसी दिक्कत आती है तो तो आपके बास टूल्स होने चाहिए ठीक है अब बात आती है टायर प्रेंचर तो हमारा हमने ठीक कर लिया बट अब आगे क्या करें हावा तो निकल गी अब हवा निकल गी है तो डालने तो आए ना हवा चाहिए वी शूड हैवा किसी भी कंपनी का इंफलेटर पोटेबल है बहुत कोड़ा है किरी कर सकते हैं कोई दिकत ही है मैं इसको अभी फिलाल मैंने अपनी काड़ी में वीडिस को डाल इससे चलाकर देता जिसमें बैटरी इसकी अभी दो पॉलिक और तब भी यह इसी लीड वर्त अरहा तो एक यह अगारो निकाए बट मैं किसी कंपनी को पर्मोट नहीं करता हूं don't worry about it आप किसी भी कंपनी कीट ले सकते हैं किसी भी कंपनी का टूल कीट ले सकते हैं थोड़ा से पैरामेटर्स यहां उसकी जो स्पेसिविकेशन वो जुरूर चेक कर ले अगर अगर आप देखें इसके अंदर मुझे मिलता क्या है वह आपको अभी दिखा देता हूं एक इंफिनिटर और साथ ही साथ हवा बनने के लिए बहुत सा समान के पाइप है जो के डिरेक्ट लग जाता है इसके लिए अगर आप यहां पर अगला आई तो यह यहां पर अटाइच बाद हम सिरफ सीधा गाड़ी में इसको टक करना है और उसके बाद इसको समान इसके लिए अलग से वीडियो में मना दोगा इसमें आपको पूरा एक्सक्लेण करता है कैसे नीच कर साथ अगर और मैं इसी वीडियो में पूरा किन्स करने तो यह बहुत बिक लमबी वीडियों बनने वाले है तो हमारा अब हमने टायर्स में हवा भी डाल ली तो अब बात करते हैं कहीं अंधेरे में अगर हम फद गए तो कि अब बहुत ज़दा अंधेरा है उस इस लोकेशन में हम गए है और हमेरा हमारा टायर ट्रेंचर होगा है राधी राध को तो हम क्या करेंगे तो उस केस में हमारा पास एक स्पेसिक लाइट होनी चाहिए अगर तो हम किसी ग्रूप में चलना है फिर तो कोई हमारे लिए करके उसे हम मारा काम हो जाएगा बड़ जहां पर कुछ ऐसा है जहां पर बिल्कुल अंधेरा है और साथ में ना तो मेरे पास साथ कोई है अपेला सोलो राइडिंग अगर सपोज मैं मेरी तरह कर रहे हैं आप तो उसकेस में आपको यह लाइट की ज़रूद पने तो लाइ पैन की तरह भी आप इसको यूज कर सकते हैं और इसके अंदर हमें मिलता है अन आफ करने का बटन पीछे और साथ ही 5 वोल्ट चार्जिंग के लिए इन भी मिलता है थर्ड ऑप्शन जो है यह आउट पुट है सबोज आपको कोई डिवाइस इससे चार्ज करनी है तो आप इसके साथ हमें एक केबल भी मिलती है इसको चार्ज करने के लिए हाला कि यह माइक्रो यूजबी में है तो इसकी मुझे नहीं लगता कि जरूरत है क्योंकि इसकी मोस्ली 12 वोल्ट है लोग बास होता ही है चार्जर और अगर आप नहीं है तो आप इस केबल का भी यूजब करें ठीक है अब इसकी लाइट चेक करते हैं यह थ्री स्टेजिस में चलती है फूल पावर पे है यह 75 परसंट पे आगई यह 25 परसंट पे आगई तो इसकी देंस जो लाइट का जो आउट्पुट है वो बहुत अच्छा है और अंधेरे में जो है बहुत अच्छा काम करेगा यह स्पेशली मैंने इसलिए और की ठीक है इसको भी वापिस रख देते हैं अब बात करने हैं बाकी की टूल किट्स की जैसे कि मेरे पास एक है मैंने आप ब्लू बॉक्स में एक तो स्कुरू ट्राइवर होना ही चाहिए हमारे बास अलग से होना चाहिए सेपरेट किसी किट को ला नहीं होना चाहिए और प्रेफर करें के अगर आप टपारिया का ले यह है ठीक है पेच को सब्सक्राइड करते हैं यह एलन की आजकल जितने भी पाइक साती है उन सब में एलन की बोल्ट्स होते हैं किसी किसी में आज भी चावियां वाले जो है वही यूज होते हैं बट कहीं न कहीं मैक्सिमम जो एरिया है वह वह हमें हर जगा एलन की बोल्ट ही मिलिए ठीक है तो एलन की बोल्ट मेक शूर आप टपारिया का ही ले मैं टपारिया को प्रेफरिया को प्रेफरिया को तो एक तो बैंड हो जाएगी तूसरा आगे से जो इसका फेस होता है यह फेस जो है खराब हो जाता है तो कि अब बात करते हैं कि यह एलन की किट है यहिस सिर्फ और सिर्फ मम साइज की लेना डो टाइब क्या एम्म में एलैकर इन्च इlet तो अगर आप इसमें नहीं है और 6 suni स्यूटी यह वaffle 2 च्ति शूटी यह और सबसे बड़ी वहों टार दो साइब में उसमें और वहोलेस्ट मेंविल जाता हैं हमें हमें और कुछ लेने की सवरुत नहीं कुछ ऐसी जगाया होती है जहां पर एलन की नहीं लगती है वहां पर सिर्फ चावियां ही काम करती है तो मैंने अपने साथ एक चावियों को सेट भी रखा हुआ है इसमें कि छे नंबर से लेकर और यह हैं 22 नंबर तक की चाविया है ठीक है छे साथ आट नो दस ग्यारा बारा तेरा चोला तू सेकंड्स लेटर वंदरा सोला सत्रा अठारा उननिस और उसके बाद सीधा बीस एंड़ाइस आती है इक इस नहीं है तो इसकी ज़रुत भी हमें कभी- जाती है और आर्गरशन के आप इसको पीं साथ में रहने अब इसको जरो कहां पड़ेगी आपको ऐसे तो कई गड़िवे टूलगी होती है और कई गाड़ियों में टूलुल्किट जो है नाम ही होती हो वह Posksop typically अभी कांगा आएगी वो में आभी आपको बता जैसा कि क्लच केबल अगर हमें चेंज करनी है हमारी कलच वायर हमाराँ पास होनी चाहिए फिस से लूगर Injяд करने के लिए आपको चाबियों की जुरूर पढ़ेंगे अगर आपके बाद चाबियों की नहीं है तो कुछ नहीं कर पाएंगे तो मेक शूर आप चाबियों को सेट भी अपने साल रखें तो दोसो किलोमेटर पानसो किलोमेटर जो राइड है तो आप कोई मुझे सिरफ टायर जो किट है सिरफ आप वो रखें बाकि अगर आप किसी ऐसी ड्राइब पर जा रहे हैं जहां पर आपको लगता है कि आपको मेकानिक नहीं मिल पाएगा तो आप पूरी किट रखें इसको माइक्रोफाइबर में आप इसको यूज करें अचा पार्ट की जहां तक मैंने बात आपको की कि एक तो आपको अपको आपको आस क्लच वायर होनी चाहिए तुसरा आपको पुछ फ्यूजिस होने चाहिए फ्यूजिस आप 5 एंपियर 10 एंपियर और 15 एंपियर तीनों के आ कंई बैसमें जातीक हैं और गुजिस अब श Two लगते हैं किसी बड़ी बड़े लगते जी से AirPods आपने डूसे गाड़ smack और व्यूजिस अभी इच्वे स्च व थोड़ा लगता और और बाइक्स में अभी इस्टोटा आने लगग ज़या है बट 2 बाइक्स में अभी वी यहां से वायर जो है टाइट हो जाती है और दूसरी करफ जो है यहां पर हमारा स्पार्कॉर अब यह खराब नहीं होता है वैसे गौन बली आपको बताओ यह क्यों रखा है कई बार क्या था बारिश में हम जब जा रहे हैं तो बारिश में इसमें पानी चले ज़ा तो उस केस में आपको जरुत रहेगी इसकी पैसे लेकिन यह एक इसेंशल आप जरूर रखें ज्यादा कॉस्ट नहीं है सो रुपे की यह कॉस्ट करती है अच्छा क्लच वायर जो है यह मैंने जो है मेरी मेटियोर है 350 तो इसकी केबल असेम्बली जो है मुझे मिली है 210 रुपे की और फ्यूजिस पांट-पांट-ददद्दो रुपय का मार्केट वे अवलेबल है कोई दिक्कत नहीं है और एक चेन लॉक जरूर रखें जो के मेरे पास अभी कित में अवलेबल नहीं है मैं आपको दिखानी पा रहा हूँ बट मैं उसकी इमेज जो है आपको यहां पे वीट पांट-प्लग शॉट शॉटिंग जो होती है उसकी वज़े से वह पर बनाता है तो भूभी आप अपने साथ रखें त्रीम्म की टेप अपने साथ रखें यह कई जगा काम आती है सबोज आपके कोई ऐसी चीज है जो होगे राइड करते हुए छोटे ची ब्रेक हो गई है कुछ हो गया है तो उस टेम पे त्रीम्म की टेप आपकी बहुत काम आने वाली ठीक है तो त्रीम्म की टेप होगी और इस टेप होगी आप जरूर रखें तो वीडियो को फिनिश क पैनल और कोई भी आपकी क्वेरी हो तो प्लीज मुझे कमेंट में आपका लिए मैं पूरी कोशिश करूंगा आपको जब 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 दे उसका अंसर करेंगे थैंक्यू बेरी मुच शब बगयर